मेरा हलका थोड़ा सा डिफरेंट है एने 57 फॉर्म रावल पिंडी और जैसे कि आप सब लोगों को बता है अभी शोकत भाई ने भी आवे बात की जो पॉइंट में भी यहां पे बयान करना चाहती थी कि रावल पिंडी डिविजन के साथ सबसे बड़ी ज्यागती हुई और रावल पिंडी डिविजन को जाय उड़ा के रख दिया इनुने जबकि रावल पिंडी डिविजन में तमाम हमारे जतने MNA's हैं हमारे जो MPA's हैं वो सब जीते हुए थे और एक बहुत हाई मार्जिन से जीते हुए थे मैं अगर अपने हलके की बात करूँ तो मेरे आपनें साब के प्रोग्राम में बैट कर वो हल्फ उठा रहे हैं कि मैं जीता हुआ हूँ और मेरे पास पांच वज़े जो है वो सारे form 45 जो है वो मुझे महया हो गए थे मेरा सवाल यहां पर यह है कि पांच वज़े तो अभी आपकी जो है वो खतम हुई थी आपने कास जो है वो खतम की थी तो पांच वज़े आपके पास आपके form 45 जो है वो कैसे पहुंचे दूसरी बात जहां पर form 47 की बात हो रही है तो जस्सरा की टैंपरिंग जो है form 47 पर की गई जो यहां पर शायद बात जो है miss कर गए सारे के कमस कम हफते डेड़ बात तो वो forms जो हैं हमारे सामने आए के form 47 मौजूद है जी यह हमारे form 45 हैं जो हमने इन लोगों से जीते हुए हैं तो वो form 45 उसी वक्त क्यों नहीं दिखाए गए जिस तरह हमारे तमाम जो जितने भी हमारे जो लोग थे जिन्होंने election contest किया था उन्होंने तो फॉरन अपने form 45 जो हैं वो सामने दिखा दिये थे के हमारे बास मौजूद हैं लेकिन जो आपके form 47 पे जीते हुए यह जो जूटे मकार फरेभी दोके बास चोर यह जो लुटे रहे हैं जिन्होंने जो है आज पार्लिमेंट पर जो काबिज हुए हुए हैं इनके पास form 47 जो है वो उस वक मौजूद था लेकिन form 45 नहीं था तो form 45 जो है क्यों नहीं इन्होंने पेश किये उस ताइम हमारे पास मेरा नहीं ख्याल के हमें से जितने लोग यहां मौजूद है हमारे पास 100% अपना form 45 जो है वो मौजूद है और उसकी बकल्स वला के हमने हर जगा पे चाहे वो सुप्रीम कोट हो चाहे वो हाई कोट हो चाहे वो इलेक्शन कमिस्टन हो चाहे वो कोई भी कहीं भी कोई भी फॉरम हो हमने वहाँ पेश किया है इवन सोशल मीडिया पे हम सब के form 45 जो हो मौजूद है और दो दिनों में पेश कर दिया है तस 11 फरवरी तक सब पेश कर दिये थे तो सवाल यह बनता है कि अगर इनके पास form 45 मौजूद थे तो वो पहले क्यों नहीं इन्होंने दिखाए और क्यों इनको इतना टाइम लगा उनको अपलोड करने में और फिर जब वो अपलोड किये जाते हैं तो माशालला जब लोग जो है उस पे comment करते हैं तो फॉरन से पहले उसको दुबारा जो है वो वहां से remove कर दिया जाता है तो ये वो questions हैं जो मीडिया को करने चाहिए दूसी चीज़ election commission सौरी हमारे commissioner रावल पिंडी की बात हो रही थी आज दिन तक लियाकत चठा साब जो है उन्हों क्यों नहीं पेश किया गया क्या कभी किसी अदारे ने ये पूछने की जुर्ट की कि वो कहा हैं क्यों उन्हें पेश किया नहीं जा रहा जबके रावल पिंडी डिविजन के सबसे बड़े गवा जो है वो खुद वो हमारे commissioner रावल पिंडी थे और जिन्हों ने ये बयान जो है वो लाइव दिया था तमाम मीडिया वहां पर मौझूद था जब उन्होंने कहा था कि मुझे खत्रा है लेकिन मैं नहीं चाहता कि मैं हक सच कहे बगएर जो है मैं इस दुन्या से चला जाओं तो मेरे ख्याल में अब ये वक्त आ चुका है कि काजी फाइज ईसा साहब को जिनके खिलाव हमने अदम एत्माद की पर्टेशन जो है वो हमने दाएर की है उनको अब इससे साइट पे हो जाना चाहिए और एक ऐसा जो है वो ऐसे बेंच बनना चाहिए ऐसे बेंच को हमारी पेटिशन पे जो है वो बात सुननी चाहिए और समात करनी चाहिए कि जो जिनका इससे कोई तालुक ना हो क्यूंके हमें काजी फाइज ईसा साहब पर बिलकुल इतमाद नहीं है तैंक यू सो काज़ जिब एक बात जिब यहीं बार्स करना चाहूंगा बड़ी जियात्ती होगी अगर हम कराची की बात ना करें हम पंजाब का जिकर तो बहुत करते हैं सबसे बड़ा डाका शाहिद अगर बतौर शहर कहीं पड़ा है तो वो कराची शहर है वहाँ पे कम असकम हम कहते हैं हमारे 18 मने जो हैं उनको महरूम किया गया जहां जहां और 40 के करीब MPA जिसके वोट दस हजार थे उसको एक लाक दस हजार कर दिया गया ऐसा बड़ा डाका शाहिद पूरे पाकिस्तान में कही नी पड़ा मैं अपने हलके की बात करता हूँ दीगर हलकों की बात करते हैं लेकिन एक लमे के लिए भी हमें कराची को नजर अंदाज नहीं करना चाहीए किराची में एक बहुत बड़ा अपने सानिया हुआ है अवाम के वोट को मुस्तरद किया गया है और किराची की जंग भी हम उसी तरह लड़ेंगे जैसे पंजाब की जंग और दीगर सूबों की जंग हम लड़ते हैं शुक्रिया जाए है एक बात मैंने और कहनी है कि पाकिस् सब लोग फैसल मस्जद में आने के लिए त्यार हैं अगर मिया नवाज श्रीफ और मर्यम बीबी जो दोनों हारे हुए हैं अगर ये फैसल मस्जद में कुरान पाक पर आकर हल्फ देरे कौम के जामने हमारी प्रुटिशन वापस ले लेगी बरुटिश्टान के लिए बात उसालार काचट में विस्त लिकालन के ब्रुटिशन वाललों जैसार परे जहती हुए हमारे बहुत सारे धूल के लुठान के लिया थे घौक्सारफ के लिए आदे में गया टेंसित तेनिनल को बहुत वी च्रोप अलुशक्त से सब्सक्राइब को पता है कि निपने जिस्टाइब को चलेगे तो फिर आगे तैक्टू सब्सक्राइब को इसको आपको आपको बार्टी पैली बास यह है कि वह रोपसंद साहब इसका फुल सेक्टरी इतलात है वो आज चुके हमारा लीगल इशू था हमने वोकला की रखी थी आज की प्रेस्टाइब को इस लिए वाज नहीं है इसके कोई दूसी राए नहीं है लेकिन जो आप उस चैट के पतालब कह रहे हैं वो बिल्कुल जुटा प्रोपगेड़ना किया जा रहा है अनकरीब जिन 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 वीडिया उंसे ने इस तरह की प्रोपगेड़ की हैं उसका रफेंस देंके अनकरीब लीगल ओटेस देने जा रहे हैं को उनने प्रोपगेड़ किया उनके खलाब उसमें पूरी तफसील मुझूद होगी मैं अगर आपके और सवालात से पहले मैं सिर्फ यह कहना चाहती हूं अपने सवालात को यह स्टोलन मैंडेट तक मेंदेट रखें बाकी मौझूद हैं इसका सब्सक्राइब करो साड़ा मैंडेट वापस लेके देओ जो उन्दान है ज्यादा जिम्मेंदारी है तो आपके अपने सब्सक्राइब कर दो देगा है तो आपके अपने सब्सक्राइब कर दो बाताएब कर दो देखें हम तो चैचके हैं यह फौज का अंदरूनी मामला है और हम नहीं देखे हैं हम खेर मगदम करते हैं जो भी एतसाब का अमल फौज करना चाहे और हम तो यह कहते हैं फैज अमीदी क्यों 1990 का इलेक्शन असकरखान केस में हमने देखा था तब से और उससे पहले से यह हो रहा है हर इलेक्शन में मुदाखलत होती है अदारे की जानब से मुदाखलत होती है फैज अमीद ना पहले ना आखरी अफसर थे इस होदे पर जनों ने मुदाखलत की नहाज़ा सब को हम कहते हैं कोटेरे मिलाएं और पाकिस्तान के अवाम को उनका हक ती शुएफ चाहिए इसमें दो चीज़े एक है इल्जामात जब लगेंगे ऑफिशली बकायदा उसका हमने राइटाब डिफेंस है इसलिए अभी तुसरे बाते हैं इसलिए हम उनका जव आजवा ने हमें कहा कि आएं 2019 में अभी साथ मेने नहीं होते हैं मारी अकूमत को आएं पहले पंजाब गौर्मन ले लें फिर फेरल गौर्मन ले लें ये तो मुदाखलत एड्मिटेड है ना एड्मिटेड फैक्ट्स नहीं ना टू पी प्रूवड इसके ओपर प्रोब हो हो जाएगी हम मानेंगे कि ये सिलेक्टिव जस्टिस सिस्टम नहीं है ये टू सेंस में हो रही है और आखरी बात आज जो कुछ इस्टैबलिश्मेंट मुदाखलत कर रही है किसको नहीं पता कि किन किन लोगों को उठाया गया है और कौन उठा रहा है आज 26 से ज्यादा ल कोट वालों ने लिखा वो भी आपके सामने है इस सुप्रीम कोट में तमाम हाई कोट्स और लोड जोडिशी ने लिख के दिया है कि हमारे रास्ते में रुकावट सबसे बड़ी इनसाफ के रास्ते में आईजसाई है और अगर हम उनकार करते हैं तो हमें लाइफ थ्रेट् बंद करें और आप अपने आईनी हुदूत में चले जाएं तो हम मान लेंगे कि आप वाकी नेक नियती के बन्याद पर ये प्रोसीड कर रहे हैं मेरे खाले इस से ज्यादा हम इसमात बना बात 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 बहुत है कि हमारा बतोर जमात कोई तालुक नहीं है वो बिलकुल अ अगर मिल्टरी क स्टेडी में आप लीगल इससे की बाद हम से पूझ रहे हैं तो उनके हाग में प्रेस कांफिस कौन कर रहे हैं अतात आरड शरजील मेमन अगर वो लोग उसमें जब कहते हैं हम कहते हैं और पूरी मिल्टरी आईस पर की स्टेट्मेंट भी आई है कि अगर वो दोनों जम्प इन कर गए हैं तो इसका मतलब यह है कि इनका एजंडा सियासी है दूसरा कोई एजंडा नहीं है चलिए अगर दूसरे मांडेट पर रहे हैं यह जनरल पाजवा अमीद का मामना जो है वो आज का मौजू नहीं है हम कह चुके हैं बतौर जमात अमान कोई तालुक नहीं है तोलन मैंडेट प्लीज स्टोलन मैंडेट शिराइश सब सिर्फ आज करने लेकर रहे हैं जी जी कीजिए ख़बरी ही लगिया इदाक ने कि आपका मेंडेट वापस में लिकन आरिया दिनों में हमें यह लगा है कि यह जी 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 किया गया या很 누나 है आया तो यह क्ले सकते हैं अप्रेवसी पें किया की विज़े से मेरूम किया गय जी जी तो ऐसे मोक्पपि अपकी टीक यूँ निशी से जीनी जा रहा हम हैं तो कैसे आप गर रहं है मखसूस देखें ये मामला तो बिलाखिर अडालती है ना जो ये महरूम किया गया तीन सीटों से ये अक अडालती हो ख sci-drift के खिर té कानून के खिलाफ है। कोई हक नहीं था एलेक्शन कमिशन को कि वो कई माँ बाद रीकाउंटिंग करे और सुप्रीम कोट कहे कि ये ठीक है कम उसकम पचास साल की जो हमारी अदालती नजीरे हैं उनके बर खिलाफ है ये फैसला तो हम ये जिद्दो जहुद करते रहेंगे इसलिए हमने जो अपना अ पर हमारी सीटे नहीं देनी हम लड़ रही हैं हम लड़के जीतेंगे इनको ऐसा नहीं है कि हम मनतजर हैं कि किसी की नजरे करम होगी तो हमें सीटे मिल जाएंगी यहां ये समझ लिया गया है कि जब तक नजरे करम ना हो कुछ नहीं हो सकता हम करके दिखाएंगे कि नजरे क कि आ है और सच को कोई अपने फैसले के जरीयर रद नहीं कर सकता है टेक्ट रबिस्टाइब कर देखें इस दिखें कि अदलिया की अंदर आप देखते हैं कि बिलकुल एक खायश मौजूद है इनसाफ करने की रिजर्फ सीट्स के मामले में ये बात खुल के सामने आई ऐसा नहीं है कि इस कौम में कोई भी नहीं चाहता कि इनसाफ हो पाकिस्तान की अवाम इनसाफ चाहती है इदारों के अंदर भी हम समझते हैं लोग इनसाफ चाहते हैं अदलिया के अंदर लोग इनसाफ चाहते हैं लहाजा हम जमीर जंजोडते रहेंगे हर इनसाफ पसंद का आप किया जाते हैं कि ये आपकी जो एक पेटिशन है वो पैटिल पड़ी है वार्थाने वाले जो चीफ जस्टिस है मुझूल है वो आपकी केस मुझूल है वो आपकी केस केस है नहीं जरूरी नहीं है देखे कल जो केस मकरर था सुप्रीम कोर्ट में अभी शायद इतला रही है कि वो ना हो वो इस हवाले से है कि जो पंजाब में इलेक्शन ट्राइब्यूनल काइम किये गए जो चीफ जस्टिस शहजाद एमद खान साब ने नाम दिये थे उन नामों को रद करने का कोई अख्यार इलेक्शन कमिशन को नहीं है बाकी तमाम सूबों में चीफ जस्ट के बाद सुना जाए उस से पहले सुन लिया जाए बलकि हम तो चाहते हैं कि जल्दी हो ताकि ये मुकदमात हमारे चल सकें क्यों कि स्ट्री ओर्डर है इस वक्त लेकिन ऐसा बेंच हो जिस पर हमें इतमाद हो और हमने अदमे इतमाद इस वक्त सिर्फ एक शखसियत के हवाल तो इसको कैसे देखें ने देखें फरक कोई नहीं बढ़ता जा रहा है उसमें ताखियर की वजवात में एक ये बात शामिल है कि इन्होंने कानून साजी की है इन्होंने इलेक्शन एक्ट दोजार सत्रां में तर्मीम करके जो सुप्रीम कोर्ट का मुख्सूस्चों निश कर श्रिशन दाएर कर चुके हैं हमारा ये मौकफ है कि उस फैसले को रद नहीं किया जा सकता साधा कानून साजी के जरिए पाकिस्तान का आइन सुप्रीम है ये बिलकुल एक खलत तासर है कि पार्लेमान सुप्रीम है जब आइन की तश्रीः सुप्रीम कोट कर देती है तो इस गेर आईनी कानून साजी को रद कराने के लिए तो इन्शालला ये मामला आगे बढ़ेगा इसमें कुछ ताखीर है लेकिन अवाम को रख जरूर मेलेगा आफरी स्वाल आफरी स्वाल ने देखें ये वैसे मैं कहा दो है खान ख्याली है लोगों की के पार्टी के अंदर कोई तफरुके हैं ऐसी कोई बात नहीं है देखें पार्टी के अंदर गुफ्तगू होती रहती है पार्टी बिलकुल मुतहद है एक नजरीय के इर्द गिर्द पार्टी मुतहद है इमरान خان صاحب کی قیادت کے پیچھے لہٰذا یہ تمام چھوٹی باتیں ہیں کون آیا کون گیا اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے بہت زیادہ بڑے استیفے آٹھ فوری سے پہلے ہو چکے تھے لیکن عمام نے ووٹ دیا اور ان تمام استیفوں کو قرد کیا ان کی کوئی اہمیت نہیں نمبر دست thank you